ओम शांति। आज 8 अगस्त 2023 है और प्यारे बाबा के साकार रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों का आदरणीय आशा दीदी स्पष्टीकरण करेंगे। और आज के महावाक्य विशेष हैं क्योंकि ये मुरली प्यारे बाप दादा ने मातेश्वरी जी के शरीर त्याग करने पर 25 जून 1965 के दिन ये महावाक्य उच्चारे थे। Aaj ki Murli में बाबा ने हम बच्चों को कहा, मीठे बच्चे, संगम युग ब्राह्मणों के लिए कल्याणकारी है, इसलिए सदा फकुर में रहना है, किसी बात का फिक्र नहीं करना है।
ये बात बाबा हम बच्चों को निश्चय में कहते हैं कि तुमको ये इस बात का निश्चय होना चाहिए, ड्रामा कल्याणकारी। उसका रीज़न है कि ये कल्प जो है, टाइम जो है वो आगे बढ़ रहा है। कलयुग से सतयुग की ओर ही जाना है इसने, कलयुग से वापस नहीं जाना है। जब सतयुग की ओर ही जाना है तो जो कुछ होगा वो कल्याणकारी है। तो हमको नाराज नहीं होना चाहिए, उदास नहीं होना चाहिए कि क्या हुआ, उसमें कल्याण को ढूंढना है।
प्रश्न है, जिनकी अवस्था अच्छी है उनकी निशानियां क्या होंगी? उन्हें किसी भी बात में रोना नहीं आएगा, मुरझाएंगे नहीं, गम व अफसोस नहीं होगा। हर सीन साक्षी होकर देखेंगे, कभी क्यों क्या के प्रश्न नहीं करेंगे, किसी के नाम रूप को याद नहीं करेंगे, एक बाबा की याद में हर्षित मुख रहेंगे।
इसमें मूल बात है साक्षीपन।
तो जो बाबा ने
बाबा ने जिस समय मम्मा ने देह का त्याग किया तो बच्चे तो मम्मा से अटैच थे बहुत, तो बाबा ने उसको नाम रूप कह करके इतना स्ट्रॉन्ग पॉइंट कर दिया कि नाम रूप है, मम्मा को याद करना नाम रूप है। तो वो बाबा ने फिर धीरे धीरे बच्चों को ज्ञान के पट्टे पर लाया।
गीत है माता ओ माता, मीठे बच्चों को फरमान है कि बेहद के बाप को याद करते रहो। जो भी नाम रूप वाले बच्चे बाप की सर्विस में हैं उनसे ये ज्ञान, जो भी नाम रूप वाले बच्चे बाप की सर्विस में हैं उनसे ये ज्ञान और योग सुनना है। वो भी यही सुनाएंगे कि बाप को याद करो।
क्योंकि वर्षा उनसे मिलता है। मम्मा भी तो वही सुनाती है, बच्चे भी वही सुनाते हैं कि शिव बाबा को याद करो। तुम बच्चे यहाँ शिव बाबा की याद में बैठे हो, तुम्हें कोई फिक्र नहीं करना है, क्योंकि तुम बेहद के बाप से ये वर्षा ले रहे हो। इनमें कोई भी शरीर छोड़े, छोड़कर जाते हैं तो हम कहेंगे कि ये भी भावी है। कल्प पहले भी ये हुआ था, क्योंकि ड्रामा के ऊपर भी तो चलना पड़े ना, जिससे कोई फिक्र नहीं रहे। आज मम्मा गई, कल और भी कोई चले जाएंगे, फिर भी बाप को मुरली सुनानी है ज़रूर। बाबा तुम बच्चों को नई नई पॉइंट्स सुनाते, उनका अर्थ समझाते रहते हैं और यही सबको कहते हैं कि बच्चे बाप को याद करो, कोई भी नाम रूप में फंसो मत।
ये बाबा हम बच्चों को कैसे इस परीक्षा का सामना करना है वो बाबा ने उसकी युक्ति बताई।
देखो ये बाबा साकार तो कोई फिक्र में नहीं है, क्योंकि जानते हैं कि हमको तो बाबा को ही याद करना है, हमको बाबा से वर्षा लेना है।
यानी बाबा अपना पुरुषार्थ बता रहे हैं कि मैं सिर्फ शिव बाबा को याद करता हूँ। हालांकि मम्मा राइट हैंड थी बाबा की, लेकिन बाबा कितना पक्का है।
बाबा ने समझाया है कि क्रिएशन से कोई वर्षा नहीं मिलता, क्रिएशन को क्रिएटर से वर्षा मिलना है। इसलिए जो भी क्रिएशन बच्चे और बच्चियां हैं उन्हें एक क्रिएटर को याद करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। बाबा ने कहा समझो कोई भी ऐसा विघ्न पड़ता है तो उसमें संशय की तो कोई बात ही नहीं, क्योंकि एक शिव बाबा को ही याद करना है, इसमें ही बच्चों का कल्याण है। अगर कोई अच्छी सर्विस करते करते चला जाता है तो समझना चाहिए कि जो भी कोई जाता है उसे जाकर के और कहाँ पाठ बजाना है।
बाबा मम्मा की ओर इशारा कर रहे हैं कि जो जाता है तो ज़रूर कहीं और जाके पार्ट बजाना है, इसलिए गई है।
कोई ना कोई कल्याण के कारण ये सब कुछ होता है, क्योंकि बाप कल्याणकारी है और ये संगम युग ब्राह्मणों का है ही कल्याणकारी। अहो सौभाग्य जो हमारा ही पाठ है कल्प पहले माफिक बाप के मददगार बनने का।
मददगार बनते बनते कोई जनरल भी मर पड़ते हैं। उस समय है ड्रामा अनुसार ही ये सब कुछ होता है। कोई गया तो क्या हुआ, हमें उनसे उनके लिए कुछ करना नहीं है, हमारा तो सब कुछ गुप्त है। वास्तव में अवस्था उनकी अच्छी है जिन्हें कभी आंसू ना आए।
जिन्हें कभी हाँ,
आंसू ना आए। कभी भी ऐसा ना समझे कि मम्मा का शरीर छूट गया अब क्या होगा। आंसू आए तो नापास हो जाएंगे, क्योंकि बाप बैठा है ना जो हम सबको वर्षा दे रहे हैं।
नहीं, बाबा को ये प्रिय नहीं है कि बच्चों की बुद्धि कहाँ पर भी और कहीं जाए। तो बाबा कहते हैं कि आंसू बहाना मम्मा की याद में। अब ये स्वाभाविक होता है, जिसके साथ आप रहते हैं, पालना लेते हैं तो आता है, लेकिन बाबा तो बाबा है ना। बाबा वर्षे की बात कह करके कहता है, वर्षा तो क्रिएशन से नहीं लेना है तुमने, वर्षा तो बाबा से लेना है। बाबा तो बैठा है ना।
कोई भी नाम रूप में हम लोगों को फंसना नहीं है। पता है ये शरीर है, इसको तो जाना ही है। हरेक का पाठ नूंधा हुआ है। हम रोएंगे तो क्या रोने से उनका पाठ बदल सकता है? इसलिए बच्चों को बिल्कुल अशरीरी, शांत और फिर हर्षित मुख रहना है। अटल अखंड राज्य लेना है तो ऐसा बनना भी है। फिर बाबा ने कहा कि कोई, बाबा ने कहा कि अगर कोई इत्तेफाक तो होने ही है, चलते चलते अर्थक्वेक हो जाते हैं, ऐसे नहीं कि तुम्हारे में से कोई नहीं मरने हैं, नहीं, कोई भी मर सकते हैं, कोई भी इत्तेफाक हो सकता है। इसलिए बाबा समझाते हैं बच्चे हमेशा बाप की याद में फकुर में रहो। इसमें जो पार्ट जिसको मिला है वो बजाता है, उसमें हमको क्या करना। हमारा ज्ञान ही ऐसा है, अम्मा मरे तब भी हलवा खाना, यानी ज्ञान रतन देना।
बाबा ने बताया कि मम्मा के पीछे रोना नहीं है, तो अपना अपना कार्य करो, अपनी सेवा करो, ज्ञान रतन बांटो। तो ज्ञान रतन बांटने से खुद ज्ञान स्वरूप स्थिति में रहेंगे।
बरोबर हम जानते हैं मम्मा ने भी ईश्वर का वर्षा लेते लेते शरीर छोड़ दिया। हम हर एक को तो बस बाप और वर्षे को याद करना है। सारा मदार पुरुषार्थ पर है। ये बच्चे भी महसूस करते हैं कि जितना हम पढ़ेंगे उतना ऊंचा पद पाएंगे, ऊंचा प्रिंस बनेंगे। सूर्यवंशी भी प्रिंस और चंद्रवंशी भी प्रिंस एंड प्रिंसेस हैं। तो बच्चों को पढ़ाई पढ़ना ही है, कुछ भी हो जाए पढ़ना ज़रूर है। ऐसे थोड़ी है कोई का माँ बाप मरता है तो बच्चा पढ़ाई छोड़ देगा, नहीं। तो तुमको भी पढ़ाई रोज़ पढ़ना है।
पढ़ाई छोड़नी नहीं है,
फिर बाबा ने हमें बोला, तुम बच, तुम अभी बेहद के बुद्धिवान हो, सयाने को बुद्धिवान कहा जाता है, तो तुम्हें उसी नशे में रहना है, बाकी गम की कोई बात नहीं। हम ये हम जान गए कि ड्रामा चल रहा है, तुम कहेंगे वाह मम्मा गई, वो एक्टर दूसरा एक्ट करने गई। इसमें मूंझने की, रोने की, दुख की दरकार नहीं है। कोई शरीर छोड़ेगा तो भी ऊंची सर्विस जाके करेगा, इसलिए बच्चों को कोई भी दुख नहीं होना चाहिए।
क्योंकि ज्ञान के संस्कार लेके जाते हैं ना।
तो इस प्रकार बाबा ने हमें कहा कि तुम्हें यहाँ स्थिरम होकर बैठना है। बाबा देखो कितना पक्का कराते हैं, बाबा का फरमान मिला हुआ है, सिर्फ मुझे याद करो। कोई ने रोया तो बाबा कहेंगे जिन रोया तिन खोया। और बाबा ने जो हमें विघ्न के बारे में बताया कि ये ड्रामा है, भावी है। आज बाबा ने वरदान दिया, सच्ची दिल से बाप को राजी करने और सदा राजी रहने वाले राजयुक्त भव। जो बच्चे सच्ची दिल से बाप को राजी करते हैं, बाप दादा उन्हें स्वयं के संस्कारों से, संगठन से सदा राजी अर्थात राजयुक्त रहने का वरदान देते हैं। स्वयं के वह एक दो के संस्कारों के राज को जानना, परिस्थितियों को जानना, यही राजयुक्त स्थिति है। सच्चे दिल से बाप को अपना पोता मेल देने व स्नेह की रूह रेहान करने से सदा समीपता का अनुभव होता है और पिछला खाता समाप्त हो जाता है।
नहीं, बाबा राज की बात बताते हैं, अगर हर सीन के राज को हम बच्चे जाने तो राज को जानने वाले कभी भी अपसेट नहीं होंगे। हर बात के राज को जान।
स्लोगन है, सच्ची दिल से दाता, विधाता, वरदाता को राजी करने वाले ही रूहानी मौज में रहते हैं। तो ये थे बाबा के आज के मधुर महावाक्यों का स्पष्टीकरण। ओम शांति।